Hey guys, welcome to the first lecture of the chapter Plant Kingdom. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम plant kingdom introduction के बारे में पढ़ेंगे। ओके, लेकिन उससे पहले कुछ फॉर्मेलिटीज़ है। अगर तुम चैनल पे नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। Neetology जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करना ताकि जब भी वीडियो अपलोड करो तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिले। और Neetology को तुम TELEGRAM पे भी ज्वाइन कर सकते हो। TELEGRAM पे चैनल है Neetology का, जो लिंक है वो रहा ये, यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है Neetology अंडरस्कोर एच के। तुम जाके Neetology TELEGRAM पे भी Neetology को ज्वाइन कर सकते हो और Neetology को सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हो, जैसे INSTAGRAM, FACEBOOK और TWITTER पे। तो हो गया, चलो सारा प्रमोशन, अब स्टार्ट करते हैं लेक्चर। देखो इंट्रोडक्शन में देखो, in the chapter biological classification we saw R H Whittaker classification. Okay, biological classification हमने पढ़ा था एक चैप्टर जो कि किंगडम प्लांट से पहले आता है एनसीईआरटी में। उस चैप्टर में बायोलॉजिकल Classification में हमने देखा था आर एच विटेकर Classification, अगर तुम्हें याद हो तो। आर एच विटेकर Classification में हमने क्या देखा था, आर एच विटेकर ने फाइव किंगडम Classification सिस्टम बनाया था, जिसमें आर एच विटेकर ने इस धरती पे जितने भी जीवित जंतु है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उन सबको पांच किंगडम में क्लासीफाई किया था। पहला मोनेरा, जिसमें यूजुअली सारे बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है, और फिर प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटिया और एनिमेलिया। मोनेरा जिसमें सब बैक्टीरिया है बेसिकली, प्रोटिस्टा और फंजाई, इन तीनों को हमने बायोलॉजिकल Classification में ख़त्म कर लिया, पढ़ लिया इनके बारे में। एनिमेलिया को हम एनिमल किंगडम वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, तो प्लांटिया बचता है, तो इसे हम पढ़ेंगे plant kingdom वाले चैप्टर में, जो कि ये वाला चैप्टर है। तो Kingdom Plantae, ठीक है, Kingdom Plantae. चलो देखते हैं कि प्लांटिया के बारे में अब थोड़ा उसका जनरल कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं कि प्लांट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो पहला बात तो देखो, प्लांटिया एक टेक्निकल टर्म है, कॉमन नाम है प्लांट्स, कॉमनली हम सब प्लांट्स बुलाते हैं, ओके। अब ये जो प्लांट्स है हमें पता है इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है, फोटोट्रॉपिक होते हैं। फोटोट्रॉपिक मतलब क्या है, phototropic is a type of autotrophic mode of nutrition. Autotrophic याद करो, ऑटोट्रॉपिक, ऑटोट्रॉपिक मतलब क्या है, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना खुद बना रहे, दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड नहीं हो रहे। जो दूसरे पे डिपेंड होते हैं उन्हें हम हेटरोट्रॉप कहते हैं। लेकिन प्लांट क्या है, ऑटोट्रॉप है। ऑटोट्रॉप में भी क्या है, फोटोट्रॉप है, यानी कि लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, सन से जो सनलाइट मिलता है उसका इस्तेमाल करते हैं और अपना खाना बनाते हैं। याद करो ऑटोट्रॉपिक भी दो तरह का था, एक था कीमोट्रॉप, एक था फोटोट्रॉप। प्लांट जो होते हैं वो ऑटोट्रॉप में फॉल करते हैं, लेकिन ये होते हैं फोटोट्रॉप, प्लांट कीमोट्रॉप नहीं होते, ओके। तो plant phototropic mode of nutrition show करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। फोटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन का एक और नाम है होलोफाइटिक न्यूट्रिशन या, या फिर होलोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, दोनों एक ही चीज है, सेम है, फोटोट्रॉपिक बोल लो या होलोफाइटिक बोल लो, ओके। लेकिन देखो प्लांट्स में भी कुछ कुछ एक्सेप्शन है जो फोटो जो फोटोसिंथेसिस नहीं करते, जो ऑटोट्रॉपिक नहीं होते, इंस्टेड heterotrophic होते हैं। जैसे कि देखो एक्सेप्शंस देखो, पहला है Cuscuta, जिसे डिओडर या अमरबेल के नाम से भी जानते हैं। ये जो प्लांट है, ये Cuscuta या Cuscuta, ठीक है, ये जो प्लांट है ये टोटल parasite होते हैं, parasite होते हैं, दूसरे लिविंग होस्ट में प्रेजेंट होते हैं एज अ parasite, और उस लिविंग होस्ट से अपना सारा न्यूट्रिशन जो भी उनको चाहिए होता है वो उस लिविंग होस्ट से लेते हैं। टोटल parasite होते हैं, कंप्लीट parasite. ओके, अपना खाना खुद नहीं बनाएंगे, होस्ट के आ, होस्ट के ऊपर डिपेंड करते हैं, होस्ट से अपना पूरा न्यूट्रिशन लेते हैं। ओके, दूसरा है अट्रिकुलेरिया, जिसे bladderwort प्लांट भी कहा जाता है। तीसरा है नेपेंथिस, जिसे पिचर प्लांट भी कहते हैं। चौथा है डायोनिया, जिसे Venus fly trap भी कहते हैं। ये जो तीन प्लांट है, ये तीनों प्लांट होते हैं पार्शियल हेट्रोट्रॉप। हेट्रोट्रॉप मतलब क्या, दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं न्यूट्रिशन के लिए। कौन से ऑर्गेनिज्म? insectivorous plants होते हैं, यानी कि इंसेक्ट्स पे डिपेंड करते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं, इंसेक्ट से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं। बट पार्शियल हेट्रोट्रॉफ बोला गया। पार्शियल का वर्ड का मतलब समझो, यूजुअली ये तीनों प्लांट जो होते हैं ये फोटोसिंथेसिस ही करेंगे, फोटोट्रॉपिक ही होते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना न्यूट्रिशन बनाते हैं, मस्त रहते हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभार क्या होता है, इन तीनों प्लांट में नाइट्रोजन का डिफिशियंसी आता है, नाइट्रोजन की कमी होती है, तो उसे पूरा करने के लिए क्या करते हैं, इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं, इंसेक्ट से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं। क्या होता है, जैसे ये Venus fly trap बड़ा ही फेमस एग्जाम्पल है insectivorous plant का, बचपन में जीके के बुक में भी पढ़े होंगे। Venus fly trap क्या करता है, जीके के बुक में पढ़े हो ना, जीके जनरल नॉलेज में, Venus fly trap insect को खाता है। क्या कहते हैं, ऐसे मुंह खुला रहता है, ऐसे बैठे रहते हैं, एकदम शांत रहते हैं। एक इंसेक्ट आता है, ऐसे आके यहाँ बैठता है Venus fly trap पे, और ये क्या करता है, उस इंसेक्ट को ट्रैप कर लेता है, ऐसे ट्रैप कर लेता है, इसलिए Venus fly trap नाम पर है। और फिर अंदर बहुत सारे केमिकल रिलीज करता है और उस इंसेक्ट को क्या करता है, उस इंसेक्ट को मार देता है, उसको डाइजेशन स्टार्ट करता है इंसेक्ट का, और उस इंसेक्ट से नाइट्रोजन ले लेता है। तो अपने नाइट्रोजन डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए कभी कभार क्या होता है, पार्शियली हेट्रोट्रॉपिक हो जाते हैं ये तीनों प्लांट। बट जनरली देखा जाए तो फोटोसिंथेसिस करते हैं, लेकिन ये जो Cuscuta है ना, ये टोटल parasite है, ये कभी फोटोसिंथेसिस नहीं करता, हमेशा अपने होस्ट पे डिपेंड रहता है न्यूट्रिशन के लिए। ओके, तो चलो मोड ऑफ न्यूट्रिशन देख लिया, अब आगे बढ़ते हैं। All are eukaryotes, kingdom plant में जितने भी मेंबर देखेंगे सब यूकैरियोट्स है। ओके, और मल्टी सेलुलर plants होते हैं, मल्टी सेल्यूलर होते हैं, ठीक है, मल्टी सेलुलर बहुत सारे सेल के कंपोज्ड होते हैं। Cell wall is present, cell wall present होता है प्लांट में, हमें पता है। और लास्ट वाला पॉइंट देखो, plastid is present for photosynthesis. Plastid हमारा एक ऐसा ऑर्गेनेल है जो प्लांट सेल में पाया जाता है, जो कि प्लांट को हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस करने में, क्योंकि प्लांट का मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है, फोटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो प्लांट फोटोसिंथेसिस करता है, उसमें प्लास्टिड एक और प्लास्टिड एक ऑर्गेनेल है, वो प्लांट को हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस करने में।
तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब चलो देखते हैं plant kingdom classification. Plant kingdom classification मतलब क्या, देखो एक चीज देखो, बायोलॉजिकल Classification वाला चैप्टर था, उसमें आर एच विटेकर ने क्या किया था, 5 किंगडम Classification सिस्टम दिया था, जिसमें इस जगत पे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सब का Classification किया था, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का, और 5 किंगडम बनाया था, Monera, Protista, Fungi, kingdom Plantae और एनिमेलिया। Kingdom Plantae को हम plant kingdom भी कह सकते हैं, दोनों एक ही चीज है, या तो Kingdom Plantae बोल लो या plant kingdom बोल लो। लेकिन आर एच विटेकर ने किसका Classification किया था, दुनिया में जितने ऑर्गेनिज्म है उन सब का, ठीक है। बट हम स्पेसिफिकली plant kingdom में ये देखेंगे कि हमारा जो Kingdom Plantae है वो आगे जाके और कितने डिवीजन में बटा हुआ है, तो plant kingdom में और कितना डिवीजन है, ठीक है। देखो बेसिकली plant kingdom में 5 डिवीजन है, algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperms, angiosperm. तो हमारा जो plant kingdom है वो 5 डिवीजन में बटा हुआ है, हैज 5 डिवीजन। Plant kingdom में 5 डिवीजन है, क्या है, algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperms, angiosperms. अब ये जो 5 डिवीजन है ये रातों रात तो आ नहीं गए, ऐसा थोड़ी था एक साइंटिस्ट सुबह उठा, पेन लिया और किताब में लिख दिया कि हाँ plant kingdom में ये 5 डिवीजन होंगे, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm और एंजियोस्पर्म। ऐसा नहीं था, बहुत स्टडी हुआ होगा। जैसे Classification सिस्टम में याद करो, जब बायोलॉजिकल Classification सिस्टम हो रहा था तो सबसे पहले आए थे अरिस्टोटल साहब। 2500 साल पहले अरिस्टोटल साहब ने सबसे पहला बायोलॉजिकल Classification किया था। फिर अरिस्टोटल के बाद आए थे लीनियस साहब। लीनियस साहब ने याद करो क्या किया था, लीनियस साहब ने क्या किया था, देखो लीनियस साहब ने 2 किंगडम Classification सिस्टम बनाया था, अगर तुम्हें याद होगा तो। On the basis of cell wall कहा था कि दुनिया में जितने भी जीवित जंतु है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, दो पार्ट में बटे हुए हैं, एक प्लांटिया जिसमें cell wall होता है और एक एनिमेलिया जिसमें cell wall एब्सेंट होता है। तो on the basis of cell wall Linnaeus ने दो कैटेगरी बनाया, एक प्लांटिया एक एनिमेलिया। अब देखो cell wall तो प्रेजेंट होता है मोनेरा में भी, cell wall तो प्रेजेंट होता है प्रोटिस्टा में भी और फंजाई में भी। तो लीनियस साहब का कहने का मतलब क्या है कि मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई में cell wall प्रेजेंट है तो क्या इन तीनों को भी तुम प्लांटी में डाल दोगे? नहीं ना, ऐसा तो नहीं है। तो इसलिए बाद में अर्नेस्ट हेकल साहब आए, उन्होंने बोला नहीं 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 ऐसा नहीं है, एक दो कैटेगरी नहीं तीन कैटेगरी बनाओ, एक मोनेरा के लिए भी बनाओ। फिर आगे कोपलैंड साहब, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, प्रोटिस्टा के लिए भी एक बनाओ। तो एरिस्टोटल के बाद लीनियस आया, अर्नेस्ट हेकल ने 3 किंगडम Classification दिया, बोला प्लांटिया है, एनिमेलिया है और मोनेरा भी है। कोपलैंड ने बोला नहीं 4 है, 4 किंगडम Classification दिया, बोला प्लांटिया है, एनिमेलिया है, प्रोटिस्टा है और मोनेरा है, ठीक है। फिर आर एच विटेकर साहब आ गए, आर एच विटेकर साहब ने बोला नहीं 5 किंगडम है, 5 किंगडम Classification. तो देखो 2500 साल पहले स्टार्ट हो गया था बायोलॉजिकल Classification का चर्चा, लेकिन 1969 में आके आर एच विटेकर ने फाइव किंगडम Classification दिया, फाइव किंगडम Classification सिस्टम जो कि एनसीईआरटी फॉलो करता है, जो कि हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वैसी सेम केस plant kingdom में भी हुआ होगा। जब plant kingdom का डिवीजन हो रहा था algae में, bryophytes में, pteridophytes में, gymnosperms में, angiosperms में, जब पांच डिवीजन रातों रात तो बन नहीं गए, इनका भी शुरुआत हुआ होगा, इनका भी Classification सिस्टम का कभी ना कभी शुरुआत हुआ होगा। तो वही चीज हम plant kingdom classification में अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखो, plant kingdom system of classification को जानना है तो तीन Classification सिस्टम को हमें डिटेल में पढ़ना होगा। एक आर्टिफिशियल Classification सिस्टम, एक नेचुरल Classification सिस्टम और एक लास्ट वाला फाइलोजेनेटिक Classification सिस्टम। इन तीनों Classification सिस्टम को अगर हम पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे कि क्या हुआ है, कौन-कौन साइंटिस्ट ने आर्टिफिशियल Classification में साथ दिया, कौन-कौन साइंटिस्ट ने नेचुरल Classification दिया और किसने फाइलोजेनेटिक Classification करके प्लांट का ये जो पांच डिवीजन है बनाया, ये चीज समझने के लिए हमें इन तीनों सिस्टम ऑफ Classification को थोड़ा डिटेल में पढ़ना होगा, ताकि माइंड में जो आइडिया हो वो क्लियर हो जाए कि plant kingdom का पांच division algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm कैसे आया, कैसे बना, ठीक है। तो चलो पहले स्टार्ट करते हैं आर्टिफिशियल Classification सिस्टम में, artificial classification system of plant kingdom. तो चलो moving on to the next slide. चलो तो plant kingdom system of classification में हमने बोला था कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे आर्टिफिशियल Classification। आर्टिफिशियल Classification देखो बेसिकली क्या हुआ है। आर्टिफिशियल Classification जो होता है वो बेस्ड होता है ऑन वन और फ्यू, या तो एक या थोड़े बहुत मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स। किसका मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर? ऑब्वियसली प्लांट का, क्योंकि प्लांट का Classification कर रहे हैं हम लोग। तो कुछ प्लांट के मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे बेस्ड होता है आर्टिफिशियल Classification। कैसे मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स? जैसे हो गए habit, colour, number and shape of leaves. कि जो पत्ता है, जो हमारा प्लांट है, उसका पत्ता का शेप कैसा है, कितने सारे नंबर है पत्ते के, पत्ता का कलर कैसा है, पत्ता का हैबिट कैसा है। पत्ता का हैबिट कहने का मतलब कि पत्ता कितना लंबा ग्रो कर सकता है, पत्ता का लेंथ कितना है, विड्थ कितना है, वो पत्ता का हैबिट है, ओके। और कलर, नंबर, शेप तो हम जानते ही। तो बेसिकली प्लांट का मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर देखा, बाहर से जो जो सूझा, जो जो दिखा आई मीन प्लांट में, उसके बेसिस पे Classification हुआ है, इसलिए कहा गया आर्टिफिशियल Classification। अब artificial classification system of plant kingdom में सबसे पहले जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपना दिमाग लगाया था वो ऑब्वियसली थे एरिस्टोटल साहब। एरिस्टोटल साहब को याद करो, फादर ऑफ Biology भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है क्योंकि हर चीज में आगे रहते थे, हर चीज में एकदम बेस सेट किए थे, ठीक है। तो एरिस्टोटल साहब आए हमारा पहला आर्टिफिशियल Classification सिस्टम में, इन्होंने अपना योगदान दिया। फिर आए लीनियस साहब, ठीक है। तो पहले हाँ, लीनियस साहब को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ बॉटनी, ठीक है। तो लीनियस साहब हो गया फादर ऑफ बॉटनी, एरिस्टोटल साहब हो गया फादर ऑफ Biology। दोनों धांसूदार साइंटिस्ट अब क्या करेंगे, plant kingdom classification में अपना योगदान देंगे। तो चलो पहले एरिस्टोटल का योगदान देखते हैं। एरिस्टोटल साहब ने क्या किया, Classified plants into herbs, shrubs और ट्रीज। तीन कैटेगरी बनाया, हर्ब्स, श्रब्स, ट्रीज। इन तीनों कैटेगरी में डिवाइड कर दिया plants को। किस बेसिस पे? मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के बेसिस पे, क्योंकि ये जो दोनों classification है ये दोनों किसके अंदर आता है? आर्टिफिशियल classification के अंदर। ओके, अब देखो हर्ब्स मतलब जो जो प्लांट का साइज छोटा है उसे बोला हर्ब्स, छोटे से थोड़ा बड़ा है उसको बोला श्रब, और जो बहुत बड़े बड़े plants है उनको बोल दिया ट्रीज। तो ये जो classification हुआ है एरिस्टोटल साहब ने जो आर्टिफिशियल classification के अंदर में दिया है प्लांट का classification, वो प्लांट के साइज के ऊपर दे दिया, ठीक है, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के ऊपर दिया गया, और प्रिसाइजली मैं बोलूँ तो। ओके, नाउ नेक्स्ट एक नोट है यहाँ पे, ऑफन द वेजिटेटिव कैरेक्टर। अब देखो लीफ, स्टेम एंड रूट्स, ये जो तीन कैरेक्टर है इनको वेजिटेटिव कैरेक्टर कहा जाता है प्लांट का, वेजिटेटिव कैरेक्टर। ओके, तो ऑफन द वेजिटेटिव कैरेक्टर यानी कि often leaf, stem and root जो होते हैं are easily affected by environment. देखो पत्ता जो होता है, पत्ता जो होता है ना आसानी से इन्वायरमेंट का इफेक्ट पत्ते पे आ जाता है। अगर इन्वायरमेंट चेंज होता है ना तो हो सकता है कि नॉर्मली जो पत्ता का, एक प्लांट का पत्ता का साइज अगर समझ लो पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए था, तो हो सकता है इन्वायरमेंट के इफेक्ट से वो पत्ता का साइज पाँच सेंटीमीटर की जगह छः सेंटीमीटर हो गया हो, या पाँच सेंटीमीटर की जगह चार सेंटीमीटर हो गया हो, पत्ता का कलर चेंज हो गया हो, नंबर चेंज हो गया होगा, पत्ता का शेप चेंज हो गया होगा, यानी कि इन्वायरमेंट का इफेक्ट आ रहा है, क्लाइमेट का इफेक्ट आ रहा है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के ऊपर, यानी कि वेजिटेटिव कैरेक्टर के ऊपर। तो ये एक नोट ध्यान में रखना। इसीलिए ये जो classification सिस्टम था ना उतना अच्छा नहीं था, एक तरह से डिमेरिट भी बोल सकते हो, क्योंकि यार पत्ता के ऊपर तुम क्लासीफाई कर रहे हो प्लांट को, लेकिन पत्ता तो क्लाइमेट से इफेक्ट हो जाता है, इन्वायरमेंट से अफेक्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है, फिर क्या करोगे, फिर क्या करोगे? तो इसीलिए ये classification सिस्टम उतना अच्छा नहीं था, ठीक है। फिर आए लीनियस साहब, फादर ऑफ बॉटनी। लीनियस साहब ने क्या किया देखो, classified plants into 24 classes on the basis of stamens. क्या किया, प्लांट को 24 क्लास में बांट दिया, 24 क्लासेस में on the basis of stamens. Stamens क्या है देखो, स्टेमेंस जो होता है फ्लावर का पार्ट है। देखो ये जो हमारा फ्लावर है, फ्लावर में ये देखो, ये जो मैंने यहाँ पे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनाया है इसको कहते हैं स्टेमेन। यहाँ मैंने जूम कर दिया, ठीक है, यही हमारा स्टेमेन है, ठीक है। अब ये जो स्टेमेन है ये फ्लावर का पार्ट है, और फ्लावर क्या है, क्या है, सेक्सुअल पार्ट है प्लांट का, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन में काम करता है। फ्लावर में जो ये होता है स्टेमेन क्या होता है, पॉलिनेशन होता है फ्लावर में, फिर फर्टिलाइजेशन होता है, राइट, याद है, फिर रिप्रोडक्शन हुआ ना। तो ये जो फ्लावर है ये क्या हो रहा है देखो, तो इसका मतलब फ्लावर के बेसिस पे प्लांट को क्लासिफाई किया गया, सॉरी स्टेमन के बेसिस पे। और स्टेमन किसका पार्ट है, प्लांट के फ्लावर का पार्ट है, यानी कि जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। तो एक तरह से इसे तुम सेक्सुअल classification भी कह सकते हो, सेक्सुअल सेक्सुअल classification, यहाँ पे सेक्सुअल classification हुआ, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छा क्लासिफिकेशन था कंपेयर टू एरिस्टोटल। लीनियस साहब का क्लासिफिकेशन बड़ा ही अच्छा था, क्योंकि देखो सेक्सुअल जो होता है कैरेक्टर, जो क्लासिफिकेशन, जो फ्लावर है वो जल्दी इफेक्ट नहीं होता है इन्वायरमेंट से। जो लीफ है बड़े आसानी से, ट्री का जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर यानी कि वेजिटेटिव कैरेक्टर है बहुत जल्दी अफेक्ट हो जाता है इन्वायरमेंट से, लेकिन जो फ्लावर है एक प्लांट का वो जल्दी अफेक्ट नहीं होता, इनफैक्ट वो अफेक्ट ही नहीं होता, अफेक्ट होगा ही नहीं इन्वायरमेंट के वजह से। तो इसीलिए फ्लावर को कंसीडर करके क्लासिफिकेशन किया गया, ठीक है, लीनियस साहब ने किया, तो ये अच्छा क्लासिफिकेशन था, ठीक है। लेकिन अभी भी देखो कहीं पे तुम्हें ब्रायोफाइटा, जिम टेरिडोफाइटा, फिर जाके वो कितना जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म का नाम कहीं पे दिख रहा है, कहीं पे नहीं दिख रहा, यानी कि एरिस्टोटल और लीनियस साहब के बाद भी बहुत जन आए होंगे जिन्होंने अपना क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया होगा और बेहतर बनाया होगा प्लांट क्लासिफिकेशन सिस्टम को। तो चलो अब नेक्स्ट देखते हैं, आर्टिफिशियल हो गया, नेक्स्ट क्या था, नेचुरल क्लासिफिकेशन। तो चलो अब नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम देखते हैं। Okay, so moving on to the next slide. तो चलो अब देखते हैं प्लांट किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में natural classification system. Natural classification system किस पे बेस्ड था, देखो it was based on natural affinities among the organism and consider not only the external features, यानी कि not only the morphological features but also internal features. Natural affinities का मतलब क्या है, देखो नेचुरल एफिनिटीज का मतलब है जो जैसे प्लांट है, प्लांट का जो इंटरनल स्ट्रक्चर, अंदर में क्या सिमिलैरिटीज है, जो नेचुरल सिमिलैरिटीज है, ठीक है, जो मॉर्फोलॉजी से आसानी से, इन्वायरमेंट से आसानी से चेंज नहीं हो सकता, अंदर का जो पुर्जा उर्जा है टोटल नेचुरल एफिनिटीज, उसके बेसिस पे, यानी कि प्लांट का जो एक्सटर्नल फीचर था बस उसको कंसीडर नहीं किया, उसके साथ साथ इंटरनल फीचर को भी कंसीडर किया, एक्सटर्नल को भी किया, ठीक है, मॉर्फोलॉजी को भी किया, लेकिन सिर्फ मॉर्फोलॉजी को नहीं किया, इंटरनल फीचर को भी कंसीडर किया। इंटरनल फीचर मतलब वही प्लांट का अंदर का जो पुर्जा उर्जा है, अंदर का जो पूरा सिस्टम है उसको भी दिमाग में रखा, सिर्फ बाहरी चीजों को दिमाग में नहीं रखा। तो नेचुरल क्लासिफिकेशन में देखो क्या हुआ, it was based on natural affinities among the organism and consider not only external features but also internal features. अब इंटरनल फीचर्स कैसे internal features? Internal features like ultra structure, यानी कि छोटे छोटे स्ट्रक्चर, माइक्रो स्ट्रक्चर, जो प्लांट के अंदर में छोटे छोटे स्ट्रक्चर है उसको भी कंसीडर किया गया कि बहुत सारे प्लांट्स हैं उनका जो अल्ट्रा स्ट्रक्चर यानी कि इंटरनल माइक्रो स्ट्रक्चर है उनके अंदर क्या सिमिलैरिटीज है, क्या डिसिमिलैरिटीज है, ये सब देखा गया, उसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया। एनाटॉमी, एनाटॉमी मतलब वही अंदर का पूरा देखा गया, प्लांट का अंदर का स्ट्रक्चर, अंदर का कैसे डेवलप हुआ है प्लांट, पूरा अंदर का मटेरियल सब कुछ कंसीडर किया गया। एम्ब्रायोलॉजी में प्लांट्स का, जैसे प्लांट में क्या होता है, एम्ब्रायो बनता है, तो एम्ब्रायो का कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, एम्ब्रायो में क्या, दो प्लांट का जो एम्ब्रायो उसमें क्या सिमिलैरिटीज है, तो ये सब एम्ब्रायो को भी कंसीडर किया गया, ठीक है। एम्ब्रायोलॉजी में कि प्लांट का जो एम्ब्रायो एम्ब्रायो है, दो प्लांट का एम्ब्रायो में क्या सिमिलैरिटी हो रहा है, क्या डिसिमिलैरिटी हो रहा है, कैसे एम्ब्रायो डेवलप्ड हो रहा है। इनफैक्ट फाइटोकेमिस्ट्री, फाइटो मतलब क्या होता है, प्लांट, केमिस्ट्री मतलब केमिकल। तो प्लांट में जो केमिकल्स होते हैं ना, प्लांट में जो केमिकल्स होते हैं उनको भी कंसीडर किया गया। जैसे देखो कोई प्लांट, उसमें से कोई एक खुशबू आ रहा है, ठीक है, कुछ भी, कोई भी एक प्लांट है, समझ लो एक फ्लावर है, ठीक है, उसमें से मतलब फूल है, ठीक है, प्लांट है, और उस प्लांट से तुम्हें एक पर्टिकुलर खुशबू आ रहा है, और हो सकता है कि दूसरा एक और प्लांट है उससे भी तुम्हें वही टाइप का खुशबू आ रहा है, तो हो सकता है वो प्लांट आपस में कुछ रिलेशन शेयर कर रहे हो, आपस में कुछ सिमिलैरिटीज हो उनमें। तो केमिकल्स जो होते हैं ना प्लांट में, जो केमिकल्स, वो भी ध्यान में रखा गया, ठीक है। तो ये सारी चीज नेचुरल एफिनिटीज जिसे हम इंटरनल फीचर्स बोल रहे हैं, इन सबको कंसीडर किया गया किसमें, नेचुरल क्लासिफिकेशन में। सिर्फ एक्सटर्नल फीचर को नहीं देखा जैसे आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन में हो रहा था, एक्सटर्नल के साथ साथ इंटरनल फीचर भी देखा गया। यानी कि देखो क्लासिफिकेशन सिस्टम धीरे धीरे और बेहतर हो रहा है, आर्टिफिशियल से नेचुरल आ रहा है, नेचुरल और बेहतर होते जा रहा है, ठीक है। अब देखो आर्टिफिशियल में कौन थे, एरिस्टोटल और लीनियस साहब थे, तो नेचुरल में भी कोई होंगे। तो नेचुरल क्लासिफिकेशन में देखो क्या है, नेचुरल क्लासिफिकेशन यानी कि such classification, such a classification was given by George Bentham and Joseph Dalton Hooker. तुम बहुत जगह पे सिर्फ बेंथम एंड हुकर भी पढ़ोगे, बेसिकली पूरा नाम उतना क्वेश्चंस में आता नहीं है, जब भी क्वेश्चंस बनता है NEET के एग्जाम में तो ज़्यादातर बेंथम एंड हुकर ही रखते हैं। पूरा नाम ऐसे ही जान लो, George Bentham and Joseph Dalton Hooker. ये जो दोनों साइंटिस्ट थे बेंथम एंड हुकर, इन्होंने क्या किया था, एक बुक लिखा था, किताब का नाम था जेनेरा प्लांटेनम, ठीक है। कब लिखा गया था ये जेनेरा प्लांटेनम? 1862 से लेके 1883 के बीच में ये किताब लिखी गई थी, ठीक है। जेनेरा प्लांटम किसने लिखा था? बेंथम एंड हुकर ने। इस बुक में, इस बुक में नेचुरल क्लासिफिकेशन किया था इन्होंने प्लांट का। कौन सा देखो, natural classification of Spermatophyta. Spermatophyta एक प्लांट है जो कि बेसिकली सीडेड प्लांट होता है। ऐसे प्लांट, एक प्लांट नहीं मतलब ऐसे प्लांट स्पर्मेटो, स्पर्मेटोफाइटा जिनमें सीड बनता है, सीडेड प्लांट होता है। यहाँ देखो स्पर्म जो है ना, फाइटा का मतलब क्या है, फाइटा का मतलब वही प्लांट, और स्पर्म का मतलब प्लांट में होता है सीड, ओके, स्पर्म, ठीक है। यूजुअली एनिमल में, जैसे हम ह्यूमन की बात करें तो स्पर्म क्या होता है, गैमेट होता है। हम क्या कहते हैं, स्पर्म गैमेट हो गया, राइट। बट प्लांट में स्पर्म का मतलब होता है सीड, ठीक है, सीड। तो natural, biggest and natural classification, सबसे बड़ा क्लासिफिकेशन और नेचुरल क्लासिफिकेशन किया था स्पर्मेटोफाइटा का, यानी कि सीडेड प्लांट का। और स्पर्मेटोफाइटा को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया था, थ्री डिवीजन किया था। एक मिनट यहाँ मिटाने दो, थ्री डिवीजन किया था, क्या क्या, डाइकोटिलिडोनी, जिम्नोस्पर्मी और मोनोकोटिलिडोनी, ओके। डाइकोटिलिडोनी के अंदर देखो, और जिम्नोस्पर्मी और मोनोकोटिलिडोनी के अंदर इन्होंने फैमिलीज दिए थे। कितने फैमिलीज को स्टडी किया था? डाइकोटिलिडोनी के 165 फैमिलीज को स्टडी किया था इस क्लासिफिकेशन में, जो कि बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन भी इसको हम कह सकते हैं, ठीक है। और जिम्नोस्पर्म के तीन फैमिली को और मोनोकोटिलिडोनी के 34 फैमिलीज को स्टडी किया था बेंथम एंड हुकर ने अंडर नेचुरल क्लासिफिकेशन, ठीक है। नेचुरल क्लासिफिकेशन यानी ये जो सीडेड प्लांट है स्पर्मेटोफाइटा, इसका इंटरनल फीचर को भी कंसीडर किया था जॉन बेंथम एंड हुकर ने, ओके।
तो टोटल कितने फैमिलीज को स्टडी किया? टोटल हम कह सकते हैं कि टोटल तुम जोड़ लो 165 प्लस 3 प्लस 34 हो गए 202 फैमिलीज को बेंथम एंड हुकर ने अपनी किताब जेनरा प्लांटेरम में स्टडी किया था। और इन तीनों कैटेगरी को किसके अंदर रखा था? स्पर्मेटोफाइटा के अंदर। ये तीनों जो कैटेगरी है, ये जो तीनों जो डिवीजन है, ये सब क्या है, ऐसे प्लांट है जिनमें सीड होते हैं। ओके, सीडेड प्लांट है ये तीनों। अब देखो यहाँ पे plant kingdom में हमने देखा था क्या, अभी जो हम plant kingdom पढ़ते हैं उसमें पांच है, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. अब देखो धीरे धीरे क्लासिफिकेशन सिस्टम फॉर्म हो रहा है। जो plant kingdom का क्लासिफिकेशन है, देखो जिम्नोस्पर्म धीरे धीरे अब हमें दिख रहा है, जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म धीरे धीरे आ रहा है। ऐसे ही देखो धीरे धीरे algae, bryophyte, pteridophyte, angiosperm सब आएगा आगे जाके। सब्र करो और सुनो अच्छे से, ठीक है, ध्यान से सुनो। अच्छा हाँ, एक और चीज, यहाँ जिम्नोस्पर्म, स्पर्म का मतलब सीड है, ओके। एंजियोस्पर्म में भी स्पर्म का मतलब सीड है, हालांकि एंजियोस्पर्म बाद में आने वाला है, अभी जिम्नोस्पर्म आ गया, देखो अब धीरे धीरे सब आएगा, ऑलराइट। तो plant kingdom system of classification में, नेचुरल क्लासिफिकेशन में हमने पढ़ा बेंथम एंड हुकर, जिन्होंने स्पर्मेटोफाइटा को तीन डिवीजन में बांटा था, डाइकोटिलिडोनी, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडोनी। इसी सीक्वेंस में D G M, Dicotyledonae, Gymnospermae और मोनोकोटिलिडोनी। अब देखो बेंथम एंड हुकर जो है ना, इनका क्लासिफिकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन क्या है, इस क्लासिफिकेशन के मेरिट्स भी है, डिमेरिट्स भी है। ओके, मेरिट्स भी है, डिमेरिट्स भी है। मेरिट्स और डिमेरिट्स अभी हम चलो देखते हैं। मेरिट्स क्या है इस क्लासिफिकेशन का? मेरिट्स है कि ये जो मतलब अच्छा क्या है, देखो classification was mainly based on floral character, floral character को कंसिडर किया गया था। ऑलराइट, जो सीड है, सीडेड प्लांट है, सीड किससे बन रहा है? फ्लावर से बन रहा है, ठीक है, फ्लावर का सीड बन रहा है। तो क्या हो रहा है, फ्लावर से सीड बन रहा है, तो classification was mainly based on floral characters, यानी कि sexual character. Floral character plant का फ्लावर क्या है, एक सेक्सुअल कैरेक्टर है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो क्लासिफिकेशन सिस्टम था, ये इसमें क्या है, sexual characters are more stable than vegetative character. हमने अभी देखा जो वेजिटेटिव कैरेक्टर है वो इन्वायरमेंट के इफेक्ट से चेंज हो सकते हैं, लेकिन सेक्सुअल कैरेक्टर जैसे कि फ्लोरल कैरेक्टर वो होता है जो प्लांट का, वो आसानी से इन्वायरमेंट का इफेक्ट नहीं पड़ता है उन पर। तो classification was mainly based on floral characters. Okay, तो ये एक बहुत ही अच्छा मेरिट है। और जो क्लासिफिकेशन था it was based on actual observation. Actually में जॉर्ज बेंथम ने एंड जोसेफ डाल्टन हुकर ने 21 साल लगाए थे इस क्लासिफिकेशन में। देखो जेनेरा प्लांटेरम किताब ना 1862 से 1883, मतलब 21 साल तक इन्होंने बोटेनिकल गार्डन में बैठ के इन पूरे 165 प्लस 3 प्लस 34 202 फैमिलीज प्लांट का, स्पर्मेटोफाइटा का, डाइकोटिलिडोनी, जिम्नोस्पर्मी और मोनोकोटिलिडोनी का बैठ के स्टडी किया था, एक्चुअल ऑब्जर्वेशन। तो इसीलिए इस इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में दम था, अच्छा खासा दम था, ठीक है, क्योंकि दो बड़े ही अच्छे अच्छे मेरिट्स थे। लेकिन वही मेरिट्स है तो डिमेरिट्स भी होंगे।
डिमेरिट्स देखो क्या है, डिमेरिट्स एक छोटी सी गलती, छोटी सी गलती, छोटी सी या फिर बड़ी सी बोल लो, उन्होंने कर दी। डिमेरिट क्या था देखो, gymnosperms were placed between dicots and monocots, यानी कि जिम्नोस्पर्म जो था उसको प्लेस कर दिया गया डाइकोटिलोडोनी, जिसे हम डाइकॉट्स भी कहते हैं कॉमनली, और मोनोकॉटिलिडोनी जिसे हम मोनोकॉट्स भी कहते हैं कॉमनली। तो इन दोनों के बीच में जिम्नोस्पर्म को प्लेस कर दिया गया। अब ये डिमेरिट कैसे हुआ देखो, because that is phylogeny was not consider. Phylogeny की अगर हम बात करें, फाइलोजेनी क्या होता है, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। फाइलोजेनी की बात करें तो फाइलोजेनी ये कहता है, फाइलोजेनी का मतलब होता है एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप मतलब कौन पहले इवॉल्व किया, कौन बाद में आया, कौन पहले आया, कौन बाद में आया, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। ओके, तो एवोल्यूशनरी यानी फाइलोजेनी ये कहता है कि सबसे पहले आते हैं जिम्नोस्पर्म, फिर इवॉल्व होते हैं डाइकॉट, फिर आते हैं मोनोकॉट। ओके, लेकिन ये चीज गलती, ये गलती हो गई बेंथम एंड हुकर से। इन्हें, इन्होंने क्या किया, जिम्नोस्पर्म को डाइकॉट और मोनोकॉट के बीच में प्लेस कर दिया। But according to evolutionary sequence, according to phylogeny, पहले जिम्नोस्पर्म आया है, फिर बाद में डाइकॉट आया है, फिर मोनोकॉट आता है। इसीलिए डाइकॉट में क्या होता है, सीड बनता है प्लस फ्लावर बनता है। मोनोकॉट में भी सीड बनता है प्लस फ्लावर बनता है। लेकिन जिम्नोस्पर्म में बिना फ्लावर का सीड बन रहा है, फ्लावर नहीं है, ठीक है, फ्लावर है बट एक्चुअल फ्लावर नहीं है, ठीक है, एक्चुअल फ्लावर नहीं है, सीड है, ऑब्वियसली सीडेड प्लांट है जिम्नोस्पर्म, तो बिना फ्लावर का सीड बन रहा है, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म में सीड है, डाइकॉट में सीड प्लस फ्लावर, मोनोकॉट में सीड प्लस फ्लावर। तो एवोल्यूशन ये कहता है कि पहले जिम्नोस्पर्म आया है, फिर डाइकॉट आया है, फिर मोनोकॉट आया है। बट गलती हो गई इन दोनों से, बेंथम और हुकर्स ने, इन्हें, इन्हें, इन्होंने सॉरी <laughs> क्या हकला रहा हूँ मैं थोड़ा, सॉरी, इन्होंने क्या किया, बेंथम एंड हुकर को, सॉरी रियली सॉरी, इन्होंने क्या किया, बेंथम एंड हुकर ने क्या किया, जिम्नोस्पर्म को डाइकोटिलोडोनी और मोनोकॉटिलिडोनी के अंदर डाल दिया। ओके, बट इनको क्या करना चाहिए था, पहले जिम्नोस्पर्म को प्लेस करना चाहिए था, फिर करना चाहिए था डाइकॉट को, फिर करना चाहिए था मोनोकॉट को, यानी कि जीडीएम वाला सीक्वेंस फॉलो करना चाहिए था, इन्होंने डीजीएम वाला कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी एक गलती हो गई। तो चलो इनकी गलती को हम नजरअंदाज नहीं करते हुए सुधारने की कोशिश करते हैं अगले क्लासिफिकेशन सिस्टम में, अगले plant kingdom system of classification में, जो कि है ऑब्वियसली हमारा फाइलोजेनी क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो मूविंग ऑन, अब चलो plant kingdom system of classification में देखते हैं फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम। देखो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम जो है it is based on evolutionary relationships. अब एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स वर्ड का मतलब क्या है समझो। एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स जो होते हैं इसका मतलब क्या है, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप जो होता है वो होता है बेस्ड ऑन Common, common ancestors. Okay, common ancestors. इस चीज में ज़्यादा डिटेल में मत जाना क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में जब तुम जाओगे तो वहाँ पे जाके एवोल्यूशन चैप्टर पढ़ोगे तो ये सब चीज़ें डिटेल में जानने को मिलेगी। यहाँ पे मैं एक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ। Okay, phylogenetic classification it is based on evolutionary relationships. Evolutionary relationship क्या होता है? एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप होता है बेस्ड ऑन कॉमन एंसेस्टर। यानी कि अगर मैं तुम्हें बहुत सारा ऑर्गेनिज्म दूँ और बोलूँ कि इन ऑर्गेनिज्म को ऐसे अरेंज करो कि वो वो ऑर्गेनिज्म जो एक कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व होके आए हैं वो अरेंजमेंट में पास पास हो, समझ रहे हो? मतलब, मतलब समझो यहाँ पे ऐसे ऑर्गेनिज्म को अरेंज करो कि वो वो ऑर्गेनिज्म जो एक कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व होके आए हैं वो पास पास हो। तो ये जो चीज हम कर रहे हैं, ये जो पूरा स्टडी कर रहे हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म को पास पास रख रहे हैं जो कि एक कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व होके आया है, तो ये हम क्या कर रहे हैं, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप देख रहे हैं ऑर्गेनिज्म के बीच में, जो कि बेस्ड होता है कॉमन एंसेस्टर के ऊपर। एक कॉमन एंसेस्टर से जो जो ऑर्गेनिज्म इवॉल्व होकर आया है ऑब्वियसली हम उसे पास पास रखेंगे। आया समझ में? यहाँ से तो मैं बोल दिया, वहां तक आया, पहुंचा नहीं पहुंचा होगा, देखो अब पहुंच जाएगा। एग्जाम्पल लो human, okay human, alright. Human अगर मैं तुम्हें बोलूं कहाँ से इवॉल्व हुआ है, किससे इवॉल्व हुआ है, तो तुम फटाक से बोल दोगे मंकी से। हाँ ये तो सब जानता है मंकी से। लेकिन देखो मंकी के बाद आया है चिंपैंजी, चिम चिंपैंजी, डबल ही होता है या सिंगल ही होता है याद नहीं है, स्पेलिंग देख लेना, ठीक है। चिंपैंजी, चिंपैंजी से इवॉल्व हो क्या है ह्यूमन। तो अगर मैं पूछूं कि ह्यूमन जो है उसका कॉमन एंसेस्टर कौन है, ह्यूमन और चिंपैंजी का, ये जो दो है इनका इनका इन दोनों का कॉमन एंसेस्टर कौन है, तो तुम बोलोगे मंकी है, क्योंकि मंकी से ही चिंपैंजी इवॉल्व हुआ है और चिंपैंजी से ही ह्यूमन इवॉल्व हुआ है। तो ह्यूमन और चिंपैंजी का कॉमन एंसेस्टर हो गया मंकी। लेकिन मैं पूछूं ह्यूमन का पास वाला क्लोज एंसेस्टर कौन है, तो तुम बोलोगे चिंपैंजी। देखो पास में कौन है, पास में चिंपैंजी है। लेकिन अगर मैं बोलूं ह्यूमन का चिंपैंजी से भी फार वाला एंसेस्टर कौन है, तो तुम बोलोगे मंकी है, ठीक है। तो इन देखो ये ऐसे अरेंज किया गया है इन तीनों ऑर्गेनिज्म को एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप में, मतलब इनका एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप देखा गया और ऐसे अरेंज किया गया कि वो ऑर्गेनिज्म जो कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व होके आए हैं वो पास पास हो, ठीक है। मंकी को यहाँ रख सकते थे, नहीं रखेंगे ना, लेकिन मंकी को, चिंपैंजी को यहाँ क्यों रखेंगे, क्योंकि देखो मंकी से चिंपैंजी आया फिर चिंपैंजी से ह्यूमन आया। ऑलराइट, तो ये एक बेसिक आइडिया तुम्हारे दिमाग में क्लियर हुआ होगा, ठीक है। लेकिन इसको ज़्यादा डिटेल में मत सोचना, ये एवोल्यूशन चैप्टर में आगे ट्वेल्थ में पढ़ोगे। बट यहाँ हम ह्यूमन का, बंदर का स्टडी क्यों कर रहे हैं, यहाँ तो हम प्लांट का स्टडी करने बैठे हैं ना, प्लांट किंगडम देख रहे हैं। तो चलो प्लांट में भी अब ऐसा एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप होगा, प्लांट में भी कुछ प्लांट पहले आए होंगे, फिर उससे इवॉल्व होके बहुत सारे नए नए प्लांट आए होंगे, यानी कि बहुत सारे प्लांट के बीच में भी क्या कुछ एक कॉमन एंसेस्टर होगा उनका, जिनसे वो सारे प्लांट जो है इवॉल्व होके आए होंगे। तो यही चीज़ चलो अब प्लांट में देखते हैं। ये चीज़ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की स्टडी यानी कि फाइलोजेनेटिक Classification प्लांट में दिया था इकलर साहब ने। इकलर साहब गे फर्स्ट फाइलोजेनेटिक Classification. इन्होंने क्या किया, दो कैटेगरी बनाया plant kingdom में, क्रिप्टोगेमिया, फेनेरोगेमिया। क्रिप्टोगेमिया में क्या किया, फर्दर इसका तीन डिवीजन किया, थैलोफाइट्स, bryophytes, pteridophytes. किस बेसिस पे? इन तीनों में फ्लावर नहीं होते। ये जो तीनों डिवीजन है प्लांट का, दे आर विदाउट फ्लावर, इनमें फ्लावर नहीं बनता। फेनेरोगेमिया में क्या किया, दो डिवीजन किया, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। याद करो जिम्नोस्पर्म में फ्लावर जो बन रहा है वो एक्चुअल फ्लावर नहीं है, फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, क्योंकि जिम्नोस्पर्म में जो सीड बनते हैं विदाउट फ्लावर के बनते हैं। हमने देखा था जॉन बेंथम और हुकर वाला जो सिनेरियो था उसमें देखा था, उन, उनसे गलती हो गई थी, उन, उनको जिम्नोस्पर्म को डाइकॉट और मोनोकॉट में नहीं रखना चाहिए था, पहले जिम्नोस्पर्म को रखना चाहिए था, फिर डाइकॉट को रखना चाहिए था, फिर मोनोकॉट को रखना चाहिए था, क्योंकि जिम्नोस्पर्म में बिना सीड का फ्लावर बन रहा है, सॉरी बिना फ्लावर का सीड बन रहा है, बिना फ्लावर का सीड, और जो हमारा डाइकॉट है मोनोकॉट में दोनों में एक्चुअल फ्लावर भी बन रहा है और सीड भी बन रहा है। तो ऐसी जिम्नोस्पर्म में क्या हो रहा है, फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, लेकिन एंजियोस्पर्म में एक्चुअल फ्लावर बन रहा है। तो देखो क्रिप्टोगेमिया विदाउट फ्लावर, फेनेरोगेमिया में जिम्नोस्पर्म जो कि फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, और एंजियोस्पर्म जिनमें एक्चुअल फ्लावर बन रहा है। तो अब तुम देखो थैलोफाइट जो है ना, इसी के अंदर हम algae को पढ़ते हैं, algae. अब देखो plant kingdom classification तुम्हें पूरा दिख रहा होगा, हमने आर्टिफिशियल देखा, हमने नेचुरल देखा, फाइलोजेनेटिक में देखो पूरा हो गया Classification. Plant kingdom में हमने क्या देखा था, algae होता है, bryophytes होता है, pteridophytes होता है, जिम्नोस्पर्म होता है, एंजियोस्पर्म होता है। algae भी दिख रहा है अब हमें, अब हमें bryophytes भी दिख रहा है, अब हमें pteridophytes भी दिख रहा है, अब हमें जिम्नोस्पर्म भी दिख रहा है, और अब हमें एंजियोस्पर्म भी दिख रहा है। यानी कि यहाँ पे हम, हम कह सकते हैं कि plant kingdom classification हो गया। जैसे आर एच विटिकर साहब ने पूरा बायोलॉजिकल Classification किया था, एरिस्टोटल साहब ने शुरुआत किया, फिर लीनियस आया, फिर हेकल आया, फिर कोपलैंड आया, फिर आर एच विटिकर बोले कि नहीं, जगत में जितने भी जीव जंतु है वो पांच किंगडम में बटे हुए हैं, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Same case plant kingdom में भी है। पहले एरिस्टोटल साहब आए, बोले ट्री, श्रब, हर्ब्स है, फिर लीनियस साहब आए, बोले नहीं फ्लावर के बेसिस पे करो, सेक्सुअल Classification किया उन्होंने, चौबीस क्लासेस बनाया on the basis of stamens. फिर आए हमारे बेंथम और हुकर साहब, उन्होंने क्या किया, नेचुरल Classification किया। फिर फाइलोजेनेटिक Classification आके इकलर साहब ने किया और plant kingdom के हमारे पांच डिवीजन बन गए। ठीक है, देखो सबने अपना अपना एक कंट्रीब्यूशन दिया, सारे साइंटिस्ट ने, सबने, एरिस्टोटल ने, लीनियस ने, बेंथम एंड हुकर ने और इकलर ने, तब जाके plant kingdom जो Classification है वो पूरा हुआ। तो यहाँ पे हमारा plant kingdom system of classification पूरा हुआ। ओके, बट एनसीईआरटी जो है वो यहीं पे खत्म नहीं हो रहा। एनसीईआरटी क्या कर रहा है, फाइलोजेनेटिक Classification में दो चार बातें और उसने बोली है जो हम डिस्कस कर लेंगे। देखो सिस्टम ऑफ classification plant का पूरा हो गया, लेकिन फिर भी एनसीईआरटी फाइलोजेनी के बारे में थोड़ा और बात किया है, जो कि हम भी करेंगे अभी बात, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं और थोड़ा फाइलोजेनी के बारे में और हल्का सा डिस्कस करते हैं। अब देखो नाउअडेज फॉर फाइलोजेनेटिक classification, अब एनसीईआरटी में क्या है ना, फाइलोजेनेटिक classification के बाद दो चार शब्द और लिखा गया है। फाइलोजेनेटिक classification देखो उतनी आसानी से नहीं होता, ठीक है। फाइलोजेनेटिक मतलब तुम क्या कर रहे हो, फाइलोजेनी एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप सारे ऑर्गेनिज्म का देख रहे हो, तो बड़ा ही दिमाग खराब करने वाला प्रोसेस है, ठीक है, जिसके लिए हमें फॉसिल्स की ज़रूरत पड़ती है। देखो डायनासोर के फॉसिल्स है तो डायनासोर का फॉसिल मिला तो हमें पता चल गया आपका ऐसे डायनासोर रिलेटेड है, कौन से डायनासोर से क्या क्या ऑर्गेनिज्म और बनते बनते आया, बंदर है, चिंपैंजी है, सबका स्टडी किए होंगे तो बड़ा दिमाग खराब होता है, ठीक है। फॉसिल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पता करने में, इसलिए देखो सब कोई फॉसिल ढूंढने में लगे रहते हैं। फॉसिल मिल गया तो बहुत आसान हो जाता है काम, फाइलोजेनिक का मतलब जो काम होता है अगर वो फॉसिल मिल गया किसी ऑर्गेनिज्म का बड़ा आसान हो जाता है। लेकिन क्या होता है ना, कभी कभार फॉसिल मिलता नहीं है, किसी किसी ऑर्गेनिज्म का फॉसिल नहीं मिलता है, या फिर कभी कभी कोई कोई फॉसिल एविडेंस हमारे पास रहता नहीं है, तो इसके लिए दिमाग बहुत चलाना पड़ता है। फाइलोजेनेटिक classification इतना आसानी से नहीं होता, ये आइडिया क्लियर करो अपने माइंड में। तो पहले के समय में तो साइंटिस्ट लोग को दिक्कत हुआ था, पर अब समय बदल रहा है, अब मॉडर्न है, अब सब एकदम टिप टॉप हो गए। तो nowadays for phylogenetic classification we use information from many other sources to resolve difficulties in classification when there is no supporting fossil evidence available. जब कोई फॉसिल एविडेंस अवेलेबल नहीं होता है तो दिक्कत हो जाता है फाइलोजेनेटिक classification में। तो क्या करते हैं हम लोग, हम यूज करते हैं information from many other sources to resolve difficulties. कैसा डिफिकल्टीज? फॉसिल नहीं मिल रहा। क्या क्या वो इंफॉर्मेशन है, क्या क्या वो सोर्सेज, अब चलो देखते हैं। फाइलोजेनेटिक classification में न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, साइटोटैक्सोनॉमी और कीमोटैक्सोनॉमी, ये जो तीन टैक्सोनॉमी मेथड है ये फाइलोजेनेटिक classification को आसान कर देते हैं, या फिर इन जनरल एक तरह से देखो classification मतलब सिस्टम को ही आसान कर दिए, टैक्सोनॉमी को ही आसान कर दिए। क्या होता है देखो, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में कैरिड आउट यूजिंग कंप्यूटर्स। अब देखो चीज को, काम को आसान करने वाली बात आई और कंप्यूटर की बात ना करे तो कैसे चलेगा, क्योंकि कंप्यूटर जो है इंसान का देखो कितना मदद करता है, बहुत हेल्प कर देता है। आजकल सब चीज़ कंप्यूटर से हो रहा है, तो चलो टैक्सोनॉमी भी कंप्यूटर से करवा लो। <laughs> तो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो होता है वो होता है carried out by using computers. क्या होता है इसमें, जो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी होता है वो बेस्ड होता है ऑन ऑल ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक। जितने भी कैरेक्टरिस्टिक तुम्हें हमें आंख से दिख रहे हैं, ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, उसके बेसिस पे हम न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी करते हैं कंप्यूटर का इस्तेमाल करके। क्या कहते हैं, क्या करते हैं हम लोग, नंबर्स And codes are assigned assigned to all the characters and the data are then processed. यानी कि जितने भी कैरेक्टर्स हमें मिल रहे हैं उनको एक हम नंबर या कोड असाइन कर देते हैं और उसको, और जो डेटा है, जितने भी डेटा है सब कुछ, जैसे एक ऑर्गेनिज्म है उसका हमें जितना भी कैरेक्टर दिखा उस सब कैरेक्टर को एक नंबर, एक कोड असाइन कर दिए और उन सब का एक हमारे पास एक डेटा आ गया और उसको प्रोसेस करके हम लोग रख देते हैं। डेटा को प्रोसेस करते रहते हैं ताकि हमें कोई भी ऑर्गेनिज्म हो उसका बाद में जाकर टैक्सोनॉमी पता करना पड़े, उसको स्टडी करना पड़े तो उसमें आसानी हो। कोई एक नया ऑर्गेनिज्म अगर कभी हमें मिल जाए तो हम पुराने ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर से उसके कैरेक्टर को मिला के देख सकते हैं कि क्या सिमिलैरिटीज आ रहा है। तो ये सब काम कंप्यूटर का है, ठीक है, कंप्यूटर कर रहा है यहाँ पे। हम बस कंप्यूटर में क्या कर रहे हैं, डेटा और नंबर असाइन कर दे रहे हैं कैरेक्टर को, नंबर और कोड असाइन करके रख दिए कैरेक्टर को, और डेटा फिर जो होता है वो प्रोसेस होता है और वही एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप निकालता रहता है, या फिर न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो भी होता है, जो भी क्लासिफिकेशन का काम है कंप्यूटर करता रहता है। ज़्यादा डिटेल में मत देखो, एक बेसिक आइडिया लो। एनसीईआरटी लिखा है इसलिए समझा रहा हूँ, नहीं तो ये सब चीज़ें समझाने वाली भी नहीं है। न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी क्या है देखो, इसमें क्या होता है, each data is given equal importance, सारे डेटा को इक्वल इंपॉर्टेंस देता है। ऐसा नहीं कोई डेटा फुद्दू सा डेटा है, कोई डेटा बहुत अच्छा डेटा है, ऐसा नहीं है। सब डेटा का एक महत्व है, ठीक है, कोई फुद्दू डेटा या कोई घटिया डेटा नहीं है, सब डेटा अच्छे। Each data is given equal importance, okay, and even hundred of characters can be consider. अब कंप्यूटर है, हाँ, धराधर जितने कैरेक्टर तुम्हें मिल रहा है सबको कंसीडर करो, क्योंकि कंप्यूटर है ना, इंसान का ब्रेन थोड़ी है कि भूल जाएगा, कंप्यूटर है भाई, सब सब याद रखेगा। तो जितना डेटा मिल रहा है, जितने कैरेक्टर मिल रहे हैं, सब धराधर उसमें ठूसते रहो। तो each data is given equal importance and and even hundred of characters can be considered, okay. तो ऐसे न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी करके हम क्या करते हैं, इस इंफॉर्मेशन को यूज करके रिजॉल्व कर लेते हैं डिफिकल्टीज इन क्लासिफिकेशन। दूसरा है साइटोटैक्सोनॉमी। साइटोटैक्सोनॉमी में क्या होता है, अच्छा हाँ, यहाँ पे कंप्यूटर का तस्वीर बनाया था मैंने, देख लो, ये हमारा लैपटॉप है, ओके। चलो अब देखो cytotaxonomy based on cytological information like chromosome number, structure और बिहेवियर। साइटोटैक्सोनॉमी में क्या करते हैं हम लोग, साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन को कंसीडर करते हैं, जैसे कि क्रोमोसोम का नंबर, उसका स्ट्रक्चर, उसका बिहेवियर। ये जो हमारा क्रोमोसोम है एक ऑर्गेनिज्म में, उसका कितना नंबर है, कैसा स्ट्रक्चर है, कैसा बिहेवियर है, ये सब कंसीडर किया जाता है और कंपेयर किया जाता है दूसरे ऑर्गेनिज्म के क्रोमोसोम के साथ। यानी कि साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन यूज कर रहे हैं टैक्सोनॉमी क्लासिफिकेशन चीज को और आसान करने के लिए, ओके। तीसरा और अंतिम है हमारा कीमोटैक्सोनॉमी। कीमोटैक्सोनॉमी में क्या होता है, देखो कीमो केमिकल, थोड़ा थोड़ा यहीं से पता चल रहा है केमिकल का काम है। तो देखो क्या है, based on chemical constituents of plants to resolve confusions, okay.
यानी कि ये हमारा साइंटिस्ट भाई साहब है, इन्होंने कोई एक केमिकल पकड़ के रखा है, केमिकल कंस्टिट्यूएंट। जैसे दो प्लांट्स है, दो प्लांट्स में अगर हमें ऐसे केमिकल मिल रहा है जो सिमिलर है तो हो सकता है वो दोनों प्लांट्स एवोल्यूशनरी रिलेटेड हो, ठीक है, कुछ ना कुछ उन दोनों में सिमिलैरिटी हो। जैसे मैंने जैसे कहा था ना, फ्लावर का अगर एक फ्लावर है उसमें से खुशबू आ रहा है और एक और कोई दूसरा प्लांट है, मतलब एक प्लांट में से एक खुशबू है और दूसरा प्लांट से भी वैसा ही टाइप का खुशबू आ रहा है, तो हो सकता है वो दोनों प्लांट आपस में रिलेटेड हो, क्योंकि दोनों का जो सेंट है वो सेम है। और सेंट जो आता है, खुशबू जो आता है, वो प्लांट में कैसे आता है, उनमें केमिकल्स होते हैं। तो हो सकता है दो प्लांट का खुशबू इसलिए सेम हो क्योंकि वो दोनों प्लांट में केमिकल्स जो होंगे वो शायद सेम होंगे। तो इसीलिए बेस्ड ऑन केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स हम प्लांट्स का भी कंफ्यूजन जो है रिजॉल्व कर सकते हैं कि कौन सा प्लांट क्या है, क्या है, कैसे है, सब कुछ मानी यानी कि सिंपल टर्म में क्लासीफाई कर सकते हैं। तो chemotaxonomy, cytotaxonomy, numerical taxonomy, I hope थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट तुम्हारा दिमाग में क्लियर हुआ होगा, ठीक है। ये सब क्या कर रहा है, बेसिकली क्लासिफिकेशन सिस्टम को और आसान कर रहा है। और फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन जो कि बहुत ही मुश्किल वाला क्लासिफिकेशन होता है जिसमें फॉसिल कभी कभार मिलता ही नहीं है, तो इन सब में हम इन सब चीज़ों को कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को आ, इन सब चीज़ों का हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इंट्रोडक्शन plant kingdom का खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम plant kingdom का, plant kingdom का सबसे पहला जो डिवीजन है algae, सबसे पहला जो मेंबर है algae, उसके बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो चलो यहीं पे लेक्चर खत्म होता है। तो गाइज यहीं पे लेक्चर खत्म होता है। आई होप तुम्हें लेक्चर समझ में आया। समझ में आया तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करना, Neetology को सोशल मीडिया पे फॉलो करना, INSTAGRAM पे, FACEBOOK PAGE पे और TWITTER पे। और Neetology का जो TELEGRAM चैनल का जो लिंक है Neetology अंडरस्कोर एच के यहाँ पे मैंने लिख दिया है, तो Neetology को जाके TELEGRAM, Neetology का जो चैनल है TELEGRAM पे उसको भी जाके ज्वाइन करो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Neetology का चैनल का लोगो तुम्हें यहाँ पे दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करो और Neetology चैनल को सब्सक्राइब करो। और Neetology के और भी वीडियोस तुम्हें देखने हैं तो यहाँ पे तुम्हें नीचे वीडियो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके Neetology के और भी लेक्चर्स तुम देख सकते हो। चलो नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, bye, thank you, take care.